हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Hanu and The Family में। सो दोस्तों, आज है दिन सोमवार का और तारीख है शायद अट्ठारह, शायद मुझे याद नहीं। सो दोस्तों, बस कुछ नहीं, Hanu को स्कूल से लेकर आए हैं और खाना पीना बना रहे हैं। तो आज खाने में मैं बना रही हूँ हरे चने की सब्जी। आ, इस समय बहुत ज़्यादा आ रहा है और यार हमारे हमीरपुर में तो इतना ज़्यादा मिलता है ना कि आपको मैं क्या बताऊँ, थोड़ा सा ये गांव क्षेत्र जैसा लगता है ना, तो इस टाइप की चीज़ें हमीरपुर में बहुत ज़्यादा मिलती है। तो मैं जब बृहस्पति को सब्जी लेने गई थी तब लेकर आई थी और तब से उसको छील हील के रखा, तो वो छीलने में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है उसमें। और मैं सोची थी जल्द बना के ख़त्म कर दूँ कि मुझे जल्द ही kanpur जाना है, तो इस वजह से तो मैं इसकी तैयारी कर रही थी कि मैं बना रही थी उसको। मैंने मम्मी से पूछा थोड़ा बहुत, तो जैसे सब सब्जियां बनती है वैसे ही बनता है। मम्मी ने एक चीज़ बताई कि बरी डाल के बनाना तो ज़्यादा अच्छी बनेगी, तो मैंने कहा ठीक है। मूंग दाल की बरी मैं हमेशा रखती हूँ, मसाले वाली, बाज़ार से ही लेते हैं, लेकिन यार वो बहुत टेस्टी रहती है, हमारे उधर दबौली में मिलती है। तो वो मैं मूंग दाल की बरी, अ, डाल के बनाऊँगी। मैंने क्या प्रिपरेशन करी है वो आपको मैं दिखाती हूँ कि, अ, कैसे मैं बना रही हूँ और कैसे बनती है, ठीक है।
तो देखिए दोस्तों, ये जो हरा चना, इसको मैंने क्या किया है ना, वो, अ, मिक्सर में ज़रा सा ट्विस्ट करके चलाई है और मैंने हल्का सा इसको दरदरा सा पीसा है, आधे खड़े हैं आधे वैसे।
एक सेकंड।
इसको मैंने, अ, जीरा और हींग डाल के भूंजा है, साथ में मैंने आलू भी थोड़े से फ्राई करे हैं। ये बरी है, इसको फ्राई किया है और साथ में मैंने पीस के नहीं, मैंने, अ, इसको प्याज को घिसा है, टमाटर कैसे कट किया है। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि बहुत अच्छी ग्रेवी बनती है, ऐसा करने से थिक ग्रेवी बनती है, अगर आप पीस दोगे तो ज़्यादा ही पतला हो जाता है। तो बस कुकर चढ़ा है और जल्दी से मैं ये सारी चीज़ें मिक्स करके जल्दी से सब्जी बनाती हूँ। फिर आपको
देखा आपने क्या क्या प्रिपरेशन मैंने करके रखी है। पता है सब्जी वब्जी बनाने में बस तैयारी का ही रहता है, और जब आपकी सारी तैयारी होती है ना तो बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। भानु स्कूल से आए, मैंने उसको बनाना वगैरह खिला दिया है, बस मुझे मुश्किल से दस मिनट लगेगा सब्जी बनाने में। आलू भी तले हुए हैं तो उसको पकने में टाइम नहीं लगेगा। सब्जी बनाएंगे, आटा सानेंगे, चावल बनाएंगे, बस आज का यही लंच होगा। और, अ, सीज़न के सब चीज़ें बनानी चाहिए, खानी चाहिए, क्योंकि यार जब आप ऐसी जगह रह रहे हो और ये सब चीज़ें मिल रही हैं ना, तो फिर आलस नहीं करना चाहिए। मेरी दादी हमेशा कहती हैं कि गरिमा तो हर चीज़ मतलब बाज़ार से लाती है जो सीजनली होती है, आलस नहीं करती है कि काटना है, कि इसको छीलना है, कि बनाना है। तो हाँ, मैं, मेरे को आलस नहीं आता है, मतलब मुझे नई नई चीज़ें ब-, बनाने और ट्राई करने का बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट रहता है। फिर दूसरा ये भी है कि मैंने अपने मायके में ये सारी चीज़ें बहुत खाई हैं, क्योंकि मम्मी है ना वो दाल की सब्जी हो गई, दाल का रिकवच हो गया और कच्ची कढ़ी हो गई, ये सब मम्मी इतना बनाई है ना, और ये, ये वाली सब्जी हो गई, तो मैंने अपने मायके में ये सब चीज़ें इतनी खाई हैं कि मेरा भी वही रहता है कि नहीं जो मैंने खाया है वो मैं बना के भी हस्बैंड को भी खिलाऊँ और खुद भी खाऊँ, तो कुछ ऐसा रहता है। चलिए बिना बात करते हुए सब्जी बनाते हैं, क्योंकि घड़ी में इस समय बज रहा है एक। राहुल आने वाले होंगे, राहुल तो वही उनका तो कोई पता नहीं रहता, ढाई बजे के बाद ही आते हैं, लेकिन Hanu भूखा हो जाएगा इसलिए जल्दी सब्जी बनाते हैं। फिर आपसे मिलते हैं, आपको दिखाते हैं कैसे बन के तैयार हुई है। साथ में मैंने चटनी भी बनाई है टमाटर की, और सब कुछ प्रिपरेशन दिखाते हैं आपको। मिलते हैं।
जी देखिए दोस्तों, यहाँ पर मसाला बढ़िया से भुंज गया है। आप देख सकते हो कि इसका ऑयल भी छूट गया है। तो मैंने सिंपल से आपको इसे दिखाया था कि हल्दी और जीरा, सॉरी सॉरी सॉरी, हींग और जीरा का तड़का लगाया था। उसके बाद मैंने प्याज डाला था, प्याज लाल हो गया था तो मैंने हल्दी और कश्मीरी मिर्च थोड़ी सी डाली थी। उसके बाद मैंने टमाटर डाला था। टमाटर डालने के बाद मैंने मिर्चा, धनिया, सब्जी मसाला, गरम मसाला, कस्तूरी मेथी, बस इतनी चीज़ें डाल के इसको बढ़िया से भून लिया है। अब मैं ये बरी डालूंगी, उसके बाद ये मैं दोनों चीज़ें डालूंगी और फिर इसको बस एक सीटी लगा के धीमा करेंगे। जब बन जाएगा तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है? आप भी ट्राई ज़रूर करिएगा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने आलू और बरी और चना वगैरह के डाल के भी इसको बढ़िया से भूंज लिया है। आप देख सकते हो पाँच मिनट। अब मैं इसमें लगाने जा रही हूँ थोड़ा सा पानी, जिसे हम लोग रस्सा भी बोलते हैं <laughs> यूपी स्टाइल। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसमें पानी लगाऊंगी। इसको पाँच मिनट तक मैंने अच्छे से भूंजा है। अब इसमें मैं पानी लगा के इसमें सीटी लगाती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ बनने के बाद। ये देखिए दोस्तों, मस्त चने आलू की सब्जी कितनी टेम्पटिंग लग रही है ना। देखिए इसको आप चावल से रोटी से खाओगे ना तो मज़ा ही आ जाएगा। एक्चुअली अभी बस जस्ट कुकर खोला है ना, थोड़ा सा ठंडे होने के बाद इसका टेक्सचर और टेस्ट दोनों ही बदल जाते हैं। कभी भी आप गर्म सब्जी खाओ उसका टेस्ट अलग होगा, बहुत गर्म का अलग होगा। तो इसी तरह से अगर इसमें मैं धनिया वगैरह डालूंगी और उसके बाद मैं इसका पूरी प्लेटिंग के साथ आपको अगर पॉसिबल होगा तो दिखाऊंगी। आप भी ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी सब्जी बनती है यार।
सो एवरीवन, घड़ी में इस समय बज रहा है चार और राहुल अभी तक नहीं आए। जब मैं कहती हूँ ना, लास्ट व्लॉग में मैंने बताया था कुछ स्पेशल बनाओ, तो वो समय से नहीं आते हैं। Hanu को तो खाना पीना खिला के मैंने सुला दिया है और जस्ट फ़ोन किया है तो बोल रहे हैं आ रहे हैं, जस्ट पा-, पाँच दस मिनट में आते हैं। तो मैंने रोटी सेक के रख दी है, साथ में चटनी में मिला दिया है नींबू, ग्रीन ग्रीन चटनी। आधी देखिए गिर भी गई है थोड़ी सी। और सब्जी वब्जी गर्म करते हैं, वरना आते हैं जल्दी से खाना खाते हैं। मुझे भूख लग जाती है, बट ऐसी आदत पड़ी हुई है कि उनके बिना मैं खाना नहीं खा पाती, खाती नहीं हूँ एक्चुअली, चाहे दिन हो चाहे रात हो, जब वो खाते हैं तभी मैं खाती हूँ। मैं आपको सब्जी दिखाती हूँ यार, मैंने Hanu को खिलाया ना और फिर टेस्ट किया, क्या सब्जी बनी थी। सीरियसली गाइस, बहुत टेस्टी सब्जी बनी थी। आप भी ट्राई करिएगा अपने घर में एज it is, जैसे मैंने बनाई है बेसिक मसालों से, बहुत ही यम बनी थी। एक सेकंड में आपको दिखा। ये देखिए दोस्तों, मैंने आपसे कहा था ना कि जब रखने के बाद ये गाढ़ी हो जाती है, तो यहाँ पे मस्त आलू बरी और ग्रीन वाले चने की सब्जी आप देख सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनी थी। मैंने Hanu को खिलाई तो मैंने दो चार बाइट खाई थी, क्योंकि Hanu ने आधी रोटी छोड़ दी थी। अब बस राहुल जल्दी से आए तो मैं खाती हूँ, नहीं तो आज मैं उनके बिना ही खा लूँगी। <laughs> आगे दोस्तों मिलते हैं, जो कुछ करते हैं शेयर करते हैं। रोटी भी सेक ली है, सब्ज़ी भी गरम कर
और चटनी। चटनी भी बन के तैयार है। बस चलते हैं जल्दी राहुल आते हैं फिर खाना।
सो, दोस्तों ये देखिए टिपिकल इंडियन गाँव वाला जैसा खाना जहाँ पे थाली में चावल है रोटी है प्याज है चटनी और किनारे पे मैंने सब्ज़ी डाल रखी है। तो बस मुझे ऐसे ही खाने में अच्छा तो खाना ज़्यादा गर्म मुझे अच्छा नहीं लगता। देखिए सब्ज़ी मैंने ज़्यादा गर्म कर दी तो भाप निकल रही है इसलिए मुझे ऐसे खाना अच्छा लगता है। तो ये है आज का मेरा लंच जो कि शाम के चार बजे हो रहा है। मिलते हैं दोस्तों थोड़ी देर में जो कुछ करेंगे आगे शेयर करेंगे। बाय।